तो हेलो इंजीनियर, स्वागत है आपका फिर से एक बार। मैं हूं इंजीनियर टिकेश कुमार और आज जो हम लोग देखने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं और जो कि हर एक geotechnical engineer को ये जानना बहुत जरूरी है। तो आज हमारा जो टॉपिक है वो है हमारा seismic ग्राउंड स्टडी एरिया। तो यहाँ पे आपको नाम से समझ में आ रहा होगा कि हम जो है पूरी इंडिया में seismic जो एक्टिविटीज़ होती है उसके बारे में बात करने वाले हैं, कहाँ कहाँ पे कौन कौन से tectonic प्लेट्स है, उसका मूवमेंट किधर है, उसके बारे में बात करेंगे और पूरा इंडिया के ज्योग्राफी और उसके टोपोग्राफी के बारे में बात करेंगे कि कहाँ कहाँ पे कौन कौन से टेरेन है और कैसा कंडीशन वहाँ पे पाया जाता है। तो अब हम बात करेंगे पूरा Indian subcontinent का। Indian subcontinent कहने का मतलब क्या है कि आपका पूरा पाकिस्तान इसमें आता है, ठीक है, जम्मू कश्मीर का पार्ट इसमें रहता है, पूरा इंडिया का पेनिनसुलर भाग रहता है इसमें, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश और श्रीलंका वाला पार्ट भी इसके अंतर्गत आता है। अब ये जो है पूरा एक जो है एक प्लेट बनाता है जिसमें कि आपका अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल वाला पार्ट भी उसके अंतर्गत आता है, जो कि मैं आगे आपको दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये जो पूरा Indian subcontinent है, लगभग इसका अगर एरिया की बात करूँ तो 44.9 लाख किलोमीटर स्क्वायर इसका पूरा एरिया है, जो कि आपका पूरे ग्लोब का आपका 2.4% एरिया जो है वो कवर करता है। अब यहाँ पे आप देखेंगे Indian subcontinent, या इसको हम लोग हिंदी में भारतीय उपमहाद्वीप बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है कौन-कौन से पार्ट्स आते हैं, जैसे कि हमारा जो हिमालयन रीजन है, यहाँ पे आप हिमालयन रीजन देख सकते हैं, और थार का डेजर्ट जो आपका राजस्थान वाले पार्ट में और थोड़ा सा पाकिस्तान वाले पार्ट में भी है, ठीक है। आपका सेंट्रल हाईलैंड वाला पार्ट है, आपका इंडो गैंगेटिक प्लेन वाला पार्ट है यहाँ पे, ठीक है। आपका कोस्टल लाइन्स है, कोस्टल लाइन के पैरेलल जो है आपका ईस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट है, डेक्कन प्लेटू है, उसके अलावा जो है आपका अंडमान निकोबार वाला पार्ट है, आपका आइसलैंड्स वाले पार्ट है। तो ये सारे पार्ट जो है इसके अंतर्गत आते हैं। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये जो इंडियन प्लेट है उसके नीचे जो आपका ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलियन प्लेट, तो उसको जो है पूरा मिला के हम लोग जो है इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट बोलते हैं, और इसका मूवमेंट जो है वो नॉर्थ की तरफ है। तो यहाँ से आप लोग को बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखो the Himalayan regions में हम लोग देखने वाले हैं कि ये जो हिमालयन रीजन जो आप देख पा रहे हैं, ठीक है, तो पिछला इमेज में मैंने दिखाया आपको ये वाली पार्ट, तो ये वाली पार्ट है पूरा, देखो अफगानिस्तान का पूरा पार्ट, तजाकिस्तान का नीचे वाला पार्ट, और यहाँ पे पूरा इंडिया का नेपाल भूटान वाला ये वाला पार्ट, और म्यांमार वाला भी अराकान योमा वाला पार्ट, ठीक है। उसके अलावा आपका अंडमान निकोबार वाला पार्ट। यहाँ पे देखेंगे तो पूरा जो है आपका जो tectonics प्लेट्स है उसका जो मूवमेंट है वो किधर है, नॉर्थ की ओर। आप जो नीचे वाला इमेज में देखेंगे तो यहाँ पे जो है आपको इंडियन प्लेट दिखेगा, और इंडियन प्लेट का मूवमेंट जो दिख रहा है किधर, यूरेशियन प्लेट की तरफ। यूरेशियन प्लेट की तरफ जो है इसका कोलिजन होने की वजह से ये जो हिमालय है इसका फॉर्मेशन हुआ है, और इस हिमालय का फॉर्मेशन जो है तलवारनुमा आकृति में आपको दिखेगा पूरा, ठीक है। ये वाला पार्ट पूरा जो दिख रहा है आपको हाईलाइटेड वाला एरिया ये जो दिख रहा है, ठीक है। तो इसका जो फॉर्मेशन का टाइम माना जाता है लगभग सिक्सटी मिलियन या फिफ्टी मिलियन ईयर्स एगो जो है माना जाता है, जो कि ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो काफ़ी कम है। इसलिए हमारा जो हिमालय है उसको जो है यंगेस्ट माउंटेन कहा जाता है पूरी दुनिया का, ठीक है, जो कि यंगेस्ट माउंटेन है, अभी अभी बना हुआ है, ठीक है।
तो यहाँ पे 50 मिलियन ईयर्स जो है अभी अभी होता है एस ज्योग्राफिकल प्रोस्पेक्ट से, ठीक है।
आज इस कॉम्पिटिटिव जॉब मार्केट में जहाँ जॉब पाना मुश्किल है, वहीं सिविल गुरुजी से ट्रेंड इंजीनियर्स अच्छी करियर ग्रोथ कर रहे हैं, क्योंकि सिविल गुरुजी की ऑनलाइन ट्रेनिंग डिजाइन की गई है इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स के हिसाब से, जहाँ आप एक्सपर्ट ट्रेनर के साथ सीखते हैं एस्टिमेशन निकालना, सर्वेइंग करना, क्यूएस एंड आरए निकालना, बीबीएस निकालना, बिल बनाना, कॉन्ट्रैक्ट एंड टेंडरिंग के साथ और भी इंपॉर्टेंट स्किल्स आपके टाइम शेड्यूल की फ्लेक्सिबिलिटी के हिसाब से और इंडिया के सबसे अफोर्डेबल कॉस्ट में भी। तो अभी फोन उठाओ और कॉल लगाओ 9111001234 पर और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके अधिक जानकारी भी ले लो।
तो यहाँ पे जो है इंडियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट के कोलिजन की वजह से हिमालय का फॉर्मेशन हुआ है। अब इस फॉर्मेशन के वजह से और इस कोलिजन के वजह से काफ़ी ज़्यादा अनसर्टेनिटी, काफ़ी ज़्यादा seismic एक्टिविटी जो है यहाँ पे देखा जाता है। जैसे आप लोग अभी अभी रिसेंटली नेपाल वाला जो अर्थक्वेक है उसके बारे में जाने होंगे, ठीक है। इसके अलावा जो है अफगानिस्तान में भी अभी जो आया था काफ़ी ज़्यादा नुकसान वहाँ पे हुआ था, तो अफगानिस्तान वाला पार्ट भी वहाँ पे ये जो है कवर होता है। और उसके अलावा आप देख सकते हैं नेपाल मई 2015 में, नेपाल अप्रैल 2015 में, कश्मीर में जो अक्टूबर 2005 में जो आया था अर्थक्वेक, ठीक है। उसके अलावा अफगानिस्तान 2015 में और रिसेंटली अभी और आया था अफगानिस्तान में। तो ये क्यों हो रहा है? ये यहाँ पे प्लेट्स के बीच में जो कोलिजन हो रहा है उसके वजह से जो अर्थक्वेक जो है वो देखने को मिलता है। अब हमें इससे क्या मतलब है? जियोटेक इंजीनियर होने के नाते आपको seismic जोन के बारे में, वहाँ के जियोलॉजिकल फीचर्स क्या हैं उसके बारे में, टोपोग्राफी क्या है उसके बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं हम लोग जो है कि ये जो पूरे इंडियन प्लेट जो है कैसे यहाँ से खसक के आया हुआ है, ठीक है। तो वैसे तो अगर वर्ल्ड मैप में हम लोग पूरा देखेंगे तो मेडागास्कर के पास से इंडिया जो है बहुत पहले जब पेंजिया वाला टाइम था उस समय दिखाया जाता है कि इंडिया वाला जो पार्ट है काफ़ी नीचे था, वो नॉर्थ की ओर मूवमेंट हो हो के, जैसे आप देख रहे हो इंडिया का जो लैंडमास है वो 70 मिलियन ईयर्स एगो जो कहीं और पे था, ठीक है। फिर ये जो है खिसकते हुए खिसकते हुए कहाँ पे आके टकराया है, यूरेशियन प्लेस के पार्ट आके टकराया और इंडिया अभी कुछ जो है इस तरीके से जो है वो दिखता है, ठीक है। यहाँ पे एक फैक्ट आप लोग को जानने की जरूरत है कि आपका जो इंडियन प्लेट है वो जो है यूरेशियन प्लेट से 5 सेंटीमीटर पर ईयर जो है वो क्या हो रहा है, खिसक रहा है, ठीक है। मतलब यूरेशियन प्लेट की तरफ जो है वो बढ़ रहा है आगे, ठीक है। तो उसके वजह से हिमालय का भी हाइट जो है उसके वजह से बढ़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे अलग अलग प्लेट के कोलिजन की वजह से ये जो कोलिजन वाले पार्ट है यहाँ पे फोल्डिंग फॉल्टिंग वाले जो फीचर्स है वो देखा जाता है और यहाँ पे हिमालय माउंटेन जो है वो फॉर्मेशन हुआ है। तो ऐसे जितने भी आप देखते हैं माउंटेन्स वगैरह जो है ऐसे प्लेट्स के टकराने की वजह से उसे फोल्डिंग फॉल्टिंग होती है, उसके वजह से फॉर्मेशन जो है वो होता है, ठीक है। तो कुछ जो है यंगेस्ट माउंटेन है, कुछ ओल्डेस्ट, जैसे हमारे इंडिया में ही देखोगे आप तो अरावली वाला पार्ट जो है बहुत पहले का है, मतलब अरावली जो माउंटेन है अभी तो वो जो है उसका रेसिड्यू ही बचा हुआ है। जब वो यंगेस्ट रहा होगा तो बहुत ज़्यादा हाइट उसका रहा होगा, अभी तो उसका अपरदन क्षरण होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा हाइट कम हो गया और वो जो है वहाँ पे जीवाश्म भी नहीं पाया जाता है। इसका मतलब ये है कि वहाँ पे बहुत पहले का उत्पत्ति उसका माना जाता है, जब पृथ्वी में जीवन नहीं रहा होगा तब की बात है, ठीक है। तो आप लोग इस चीज़ से समझ सकते हैं कि जैसे कि आपका ये जो इमेज दिख रहा है आपको साइड में, ठीक है, तो यहाँ पे ये समझिए कि आपका जो कोर वाला पार्ट है उसमें जो है लावा है, ठीक है, एक लिक्विड टाइप का है और जिसपे कि आपकी मोटी मोटी जो चट्टान की लेयर्स है वो जो है वहाँ पे फ्लोट कर रही है। अब उस फ्लोट की वजह से, अर्थ के मूवमेंट की वजह से कुछ जो है उसमें कोलिजन होता है, जिसकी वजह से आपका जो seismic एक्टिविटीज़ है उसको आप देख पाते हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी लंबे समय में होता है और काफ़ी बड़ा होने की वजह से हमें जो है जिस जगह पे हम बैठते हैं, जिस लोकेशन पे, वहाँ पे हमको नहीं पता चलता है ये कि काफ़ी लंबे टाइम से होता है। तो ये जो वाला पूरा पार्ट देख रहे हैं आप, यहाँ से लेकर के यहाँ से तक का वाला पार्ट, ये लगभग 2400 किलोमीटर के आसपास का लंबाई यहाँ पे देखा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप पूरे वर्ल्ड मैप में समझ सकते हैं कि पूरे दुनिया को कैसे अलग-अलग जो प्लेट्स है उसमें बांटा गया है, ठीक है। ये एज पर seismic एनालिसिस जो कोई भी एजेंसी होगी उसने यहाँ पे रिसर्च किया होगा और देखा होगा कि uh, ये ये प्लेट इधर मूवमेंट कर रहा है, कुछ जो है कन्वर्ज हो रहे हैं, कुछ जो है सेपरेट हो रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो यहाँ पे इंडियन प्लेट को देखेंगे, ये हमारा इंडियन प्लेट है, काफ़ी छोटा है लेकिन काफ़ी ज़्यादा एक्टिव जोन है। मतलब पूरी दुनिया में अगर जापान के बाद अगर कहीं पे ज़्यादातर seismic एक्टिविटीज़ जो होती है तो ये इंडियन और यूरेशियन प्लेट के जहाँ पे कन्वर्जन पॉइंट है वहाँ पे होता है, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे में ऑस्ट्रेलियन प्लेट है, अफ्रीकन प्लेट है, अरेबियन प्लेट है और ऊपर यूरेशियन प्लेट है, जिसके साथ जो है इंडियन प्लेट जो है नॉर्थ की ओर मूवमेंट कर रहा है, ठीक है। तो हमारे लिए क्यों ज़रूरी है? सबसे पहली बात कि अगर हम जियोटेक इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, जियोटेक एनालिसिस कर रहे हैं किसी अर्थक्वेक प्रोन एरिया में, तो वहाँ पे हमको कौन-कौन सी ऐसी बातें जिसको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहला चीज़ तो ये है कि आपका अनसर्टेनिटीज़ जो है काफ़ी ज़्यादा देखी जाती है। मतलब हम जो है बाकी प्लेन एरिया में क्या करते हैं, हमारा जो स्टैटिक सॉइल है उसका सैंपल लेके और साइट पे भी और लेबोरेटरी में भी हम क्या कर रहे हैं उसका एनालिसिस कर रहे हैं। जो भी टेस्ट है, ज़रूरी टेस्ट जो बेयरिंग कैपेसिटी फाइंड करने के लिए ज़रूरी है वो हम निकाल पा रहे हैं। लेकिन हम क्या नहीं कर पा रहे हैं, हमसे ये छूट छूट रहा है कि हम जो है सॉइल के डायनेमिक बिहेवियर को नहीं कर पा रहे हैं। तो ये डायनेमिक बिहेवियर को हमको देखना पड़ेगा ऐसे एरिया में जहाँ पे अर्थक्वेक प्रोन एरिया है, तो वहाँ पे क्या चांसेस होते हैं अर्थक्वेक प्रोन एरिया में। अगर सैचुरेटेड सॉइल है, सिल्टी सैंडी सॉइल है, तो वहाँ पे आपका लिक्विफिकेशन होने के चांसेस होते हैं, अर्थक्वेक आने के चांसेस होते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रक्चरल डैमेज जो है वो देखा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे लिक्विफिकेशन पोटेंशियल है उसको एनालिसिस करना बहुत जरूरी है। जैसे कि मैंने डिजाइन वाले पार्ट में आपको लिक्विफिकेशन पोटेंशियल कैसे एनालिसिस की जाती है उसके बारे में बताया हुआ है, ठीक है। उसके बाद है आपका वेरिएबल सरफेस कंडीशन। जैसे प्लेन या मैदानी पार्ट में देखोगे तो आपका जो जो सॉइल का स्ट्रेटिफाइड लेयर है आपको जो है लगभग लगभग एवरेज मोटाई का मिलता है, ठीक है। मतलब कहीं पे थोड़ा कम थोड़ा ज़्यादा हो सकता है। लेकिन अगर आप इस वाले पार्ट में देखेंगे जहाँ पे अर्थक्वेक प्रोन एरिया है, जहाँ पे टेरेन जो काफ़ी ज़्यादा ऊपर नीचे है, तो वहाँ पे आपको हो सकता है कि एक सॉइल का लेयर जो है काफ़ी मोटा मिले और कहीं पे जो है एकदम कमी मिले या फिर ना ही मिले, ठीक है। कुछ इस तरीके से हो सकता है कि एकदम बहुत ज़्यादा अनइवन जो है आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद है एक तो रिमोट लोकेशन होने की वजह से जो हमारी हैवी मशीनरीज जो होती है उसको जो है वहाँ तक पहुँचा पाना जो है थोड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन जो है अगर कोई इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, टनल वगैरह बन रहा है, हाईवेज बन रहा है, तो वहाँ पे जो है जो हैवी हेलीकॉप्टर्स होते हैं उसके थ्रू जो है मशीनों को, मशीनरीज को जो है वहाँ पे पहुँचाया जाता है। अच्छा, उसके अलावा एक चीज़ और करना पड़ता है कि यहाँ पे अर्थक्वेक इतने आते हैं तो क्या करना पड़ता है, अगर आपने जियो टैग करके कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया है तो उसको जो है बनने के दौरान, बनने के बाद भी उसमें मॉनिटरिंग करनी ज़रूरी होती है, ठीक है, वो करते ही है, ठीक है, ताकि जो है उसमें फ्यूचर में कोई ऐसा प्रॉब्लम ना आए या फिर ऐसा हो कि बहुत ज़्यादा डैमेज जो ना आए, क्योंकि ये जो seismic एक्टिविटी है एक नेचुरल प्रोसेस है जिसको हम रोक तो नहीं सकते हैं, लेकिन उसके रेमेडीज़ के लिए उससे बचने के लिए हम जो है कुछ जो है जो डिज़ाइन कंसिडरेशंस जो है वो ले सकते हैं। हमारे I S code ने बहुत सारे ऐसे डिज़ाइन कंसिडरेशन दिए हुए हैं, अर्थक्वेक जोन्स के बारे में बताया हुआ है, ताकि आप उस जोन्स को समझते हुए वहाँ की डिज़ाइनिंग जो है स्ट्रक्चर की वो कीजिए, है ना। तो ये सारा कुछ है। चलिए समझते हैं कौन कौन से रेमेडीज जो करते हैं। मेनली मेनली यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे इमेज जो देख रहे हैं, जैसे आपका ब्रिज में बेरिंग्स लगता है उस तरीके का कुछ, कुछ दिख रहा है, जो कि आपका इसको बोलते हैं बेस सेपरेशन। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये बेस सेपरेशन होता है, जो हाई राइज बिल्डिंग्स बनते हैं उसमें जो है ये बनाया जाता है। जैसे कि आप इस मॉडल के थ्रू समझ सकते हैं, यहाँ पे अगर हॉरिजॉन्टल फोर्स जो है अगर आती है तो यहाँ पे देखो जहाँ पे फिक्स्ड वाला जो बेस रहेगा वहाँ पे जो है आपका मूवमेंट जो है ज़्यादा हो रहा है, वहाँ पे क्षतिग्रस्त बिल्डिंग को ज़्यादा हो सकता है। लेकिन यहीं पे अगर बेस सेपरेशन वाला टेक्नोलॉजी अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे देखो बहुत ही स्टेबल है और बहुत कम क्षति जो है यहाँ पे इस बिल्डिंग को होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इस चीज़ को मेंशन किया होता है, geotech engineers employs base isolation technology isolating structure to reduce seismic force, ठीक है। उसके अलावा हम लोग क्या करते हैं, इस सीयर वॉल का भी यूज़ करते हैं। जो हाई राइज बिल्डिंग्स होते हैं उसमें जो है सीयर वॉल बनाया जाता है ताकि हॉरिजॉन्टल फोर्सेस को क्या कर सके, अच्छे से रेजिस्ट कर पाए और कम से कम क्षति जो है बिल्डिंग को हो। तो इसके अलावा बहुत सारे और भी डिज़ाइन कंसिडरेशन जो है वो लिया जाता है, जो कि आपके I S code 1893 2016 में दिया गया है। इसके लिए पार्ट टू भी मैं बनाऊंगा जिसमें मैं I S code की जिक्र करूंगा और वहाँ पे डिज़ाइन कंसिडरेशन के बारे में बात करेंगे। चलते हैं हम लोग आगे बढ़ते हैं अभी। तो अब जान लेते हैं हम लोग अर्थक्वेक जोन्स के बारे में। तो अर्थक्वेक जोन्स के बारे में अगर आप देखेंगे तो पूरी इंडिया को लगभग जो है चार पार्ट में बांटा गया है। मतलब यहाँ पे जोन टू, थ्री, फोर, फाइव, ये टू से लेकर फाइव तक में बांटा गया है। देखो अब पहले जोन वन भी था इसमें, ठीक है, लेकिन जोन वन अब नहीं है, ठीक है। मतलब कुछ ऐसे पार्ट थे जोन वन में जहाँ पे अर्थक्वेक आ ही नहीं सकता। लेकिन ये जो है भ्रम जो है ये तब टूट गया जब महाराष्ट्र वाले पार्ट में कोयना डैम एक था, वहाँ पे भूकंप आया और बहुत ज़्यादा क्षतिग्रस्त उस डैम को जो है पहुँचा था, जिसके वजह से ये डिसाइड किया गया जो आपका जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है ये जो है पूरी कंट्री में seismic एनालिसिस करती है, उसकी स्टडी करती है। और सबसे पहले ये जो आपका जो ये दिख रहा है इसने seismic जोन के बारे में बात किया हुआ है और कलर मैप जो ये इन्होंने दिया हुआ है 1935 में पहली बार इन्होंने दिया हुआ था। तो ये जो कोयना डैम वाला जो पार्ट है इसमें जब आया भूकंप उसके बाद ये बोला गया कि जोन वन टाइप का कोई चीज़ नहीं रहेगा।
चीज़ें जो है अनसर्टेन है, कहीं भी भूकंप आ सकता है क्योंकि इंडियन प्लेट जो है नॉर्थ की ओर मूवमेंट करे जा रही है, ठीक है। इसीलिए जो है जोन वन का कॉन्सेप्ट हट गया और जोन टू जो कि जो सबसे लोवेस्ट seismic एक्टिविटी जोन है, ठीक है। उसके बाद जैसे जैसे नंबर्स बढ़ते जाएंगे, जोन थ्री मॉडरेट टाइप का रहेगा, फिर जोन फोर हाई रहेगा और जोन फाइव जो है एक्सट्रीम हाई में आ जाएगा। तो जो जितना भी डार्क रेड आपको दिख रहा है ना, ये जोन फाइव वाला एरिया है। फिर आपको पिंक टाइप का जो दिख रहा होगा जोन फोर है, फिर येलो वाला जो है जोन थ्री है, फिर जो बिल्कुल ब्राउन टाइप का दिख रहा है, लाइट ब्राउन जो दिख रहा है वो आपका जोन टू है। अब यहाँ पे देखेंगे आप तो आपका ये देखो अप्रॉक्सीमेटली 11% एरिया जो है आपका कम से कम जो है जोन फाइव में आता है, 18% एरिया पूरे इंडिया का वो जो है जोन फोर में आता है और 30% एरिया जो है जोन थ्री में आता है और बाकी जो एरिया जो बचा वो जो है जोन टू में आता है, ठीक है। तो इसके लिए जो seismic एनालिसिस करती है नेशनल सेंटर फॉर सिज्मोलॉजी, ये है आपका मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंतर्गत आता है, जिसका जो नोडल एजेंसी जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, ठीक है। और इसके थ्रू जो है पूरी seismic एनालिसिस जो है पूरे इंडिया में की जाती है और जोन्स में बांटा गया है और उसके अकॉर्डिंग हमको हेल्प मिलता है कि हम इसके अकॉर्डिंग जो है किसी बिल्डिंग को अगर कहीं बना रहे हैं तो कौन से जोन में लाई कर रहा है। तो जैसे हम लोग जो है ई टैप या फिर स्टेट प्रो में जब डिज़ाइनिंग करते हैं हाई राइज बिल्डिंग के, तो वहाँ पर जो है आपको seismic जो फोर्सेस हैं, विंड फोर्सेस हैं, उसके जो है असाइन करना पड़ता है और उसके थ्रू एनालिसिस करना पड़ता है। तो यहाँ पे जो है इंडियन I S code में जो है आपको ये इमेज देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको बड़ा सर्कल जो दिखेगा वहाँ पे जो है अर्थक्वेक मैग्नीट्यूड है वो ज़्यादा आने के चांसेस रहते हैं। जैसे छोटे सर्कल में आपको अर्थक्वेक मैग्नीट्यूड जो है कम आ सकते हैं, ऐसा कुछ है, ठीक है। तो यहाँ पे मैग्नीट्यूड के अकॉर्डिंग आपको दिया हुआ है, ठीक है। छोटा बबल जो है आपको यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे आपको दिख नहीं रहा होगा, लेकिन इसका जो इमेज है वो आपको यहाँ पे लगा दिया जाएगा, आप देख सकते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से पूरा इंडिया को अलग-अलग जोन्स में बांटा गया है और उसके अकॉर्डिंग जो है आपको डिजाइन कंसिडरेशन जो है वो लेने हैं। ये चीज़ें जो है आपके अगर मोटा-मोटी आपके दिमाग में ये चीज़ परसेप्शन रहेगा तो आप किस लोकेशन पे जियोटैग कर रहे हैं तो इस चीज़ का आपको अंदाज़ा रहेगा कि यहाँ पे कैसा जोन है और कैसे मुझे डिज़ाइन करना रहेगा, कौन-कौन से टेस्ट जो है यहाँ पे करने रहेंगे। तो इंजीनियर्स इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए सिविल गुरुजी के साथ। धन्यवाद।